Hi foodies, welcome to my YouTube channel foodie's incline. Holi Holi का फेस्टिवल आने वाला है और इसीलिए मैं आपसे आज शेयर करने वाली हूँ होली स्पेशल में Fruit Custard की रेसिपी। तो चलिए बनाते हैं फटाफट से ये टेस्टी टेस्टी Fruit Custard. तो Fruit Custard बनाने के लिए हाँ मैंने गैस पर रखा है एक लीटर दूध। इसे हमें गर्म करना है और जब दूध गुनगुना गर्म हो जाए तो अब मैंने लिया है इसके Fruit Custard पाउडर। तो ये मैंने फोर टेबल स्पून लिया है जो, और इसी चम्मच से मैं अब इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा दूध। तो दूध जो है गुनगुना ही होना चाहिए। तो इस तरह से आधा कप दूध मैंने डाला है और इसको अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये कस्टर्ड का हमारा घोल तैयार हो गया है और अब हम इसे रख देंगे साइड में, इसे हम बाद में डालेंगे। और दूध में एक उबाल आ गया है और बस हमें इतना ही गर्म करना है। उसके बाद में अब हम इसमें चीनी मिलाएंगे। तो चीनी यहाँ मैं डाल रही हूँ थ्री फोर्थ कप, आधे कप से थोड़ा ज़्यादा, थ्री फोर्थ कप मैंने यहाँ चीनी ली है एक लीटर दूध के लिए। तो और ये सारी चीनी अब हम इसमें डाल देंगे और चीनी डालकर हम इसे तीन से चार मिनट पका लेंगे, जब तक कि चीनी दूध में अच्छे से घुल ना जाए तब तक कि। तो चीनी अच्छे से घुल गई है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ जो कस्टर्ड का घोल हमने तैयार किया था वो। तो एक बार हिला ले इसको अच्छे से, कस्टर्ड नीचे कहीं रे मतलब रह ना गया हो, चिपक ना गया हो, तो अच्छे से मिला ले। और अब हम थोड़ा थोड़ा कस्टर्ड डालेंगे, तो एक साथ नहीं डालना है हमें और धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके डालना है। और साथ साथ में इसको हम मिक्स भी करते जाएंगे, चलाते भी जाएंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके यहाँ मैंने सारा जो घोल है वो डाल दिया है। अब कस्टर्ड डाल के हम इसे पाँच से सात मिनट पकाएंगे ताकि कस्टर्ड अच्छे से पक जाए दूध में, और उसके कस्टर्ड डाला है तो दूध भी हमारा गाढ़ा हो जाएगा। तो पाँच से सात मिनट पका लिया है मैंने, आप देख सकते हैं ये दूध जो है गाढ़ा हो गया है। बस इस स्टेज पर अब हम गैस जो है बंद कर देंगे। आप इस तरह से चम्मच से चेक भी कर सकते हैं, देखिए इस तरह से कोट हो रहा है। अब हम गैस जो है बंद कर देंगे। तो बस अब हमने गैस जो है बंद कर दिया है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन टीस्पून वनीला एसेंस और इसको डालकर हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब इसे किसी पंखे के नीचे रख देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। इसको ठंडा होने के लिए रखना है हमें। उसके बाद हम इसमें फ्रूट्स मिलाएंगे।
तो यहाँ जो है कस्टर्ड अच्छे से ठंडा हो गया है और आप देख सकते हैं ये ठंडा होने के बाद में और भी गाढ़ा हो गया है। और अब मैं इसमें मिला रही हूँ फ्रूट्स में सबसे पहले अंगूर, जिसे मैंने कट कर लिया है। तो थोड़े थोड़े फ्रूट्स में बचा लूँगी गार्निश के लिए। और अंगूर के बाद मैं इस पर डाल रही हूँ एप्पल और केला और उसके बाद में अनार अनार के दाने और इन सारे फ्रूट्स को अब हम मिक्स कर देंगे कस्टर्ड में अच्छे से। आप अपनी पसंद से और भी कोई फ्रूट्स डालना चाहे, जो भी आपको पसंद हो वो आप डाल सकते हैं। जितने सारे फ्रूट्स डालेंगे उतना टेस्टी लगेगा। तो अच्छे से मिक्स कर दिया है और हमारा फ्रुट कस्टर्ड जो है वो रेडी है। तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए, आप देख सकते कितना अच्छा लग रहा है कि टेक्सचर इसका देख सकते हैं आप कितना यम्मी लग रहा है ना। तो बस इसे मैं सर्व कर रही हूँ और इसके बाद मैं इसे गार्निश कर रही हूँ थोड़ा फ्रूट से। और अब इसे आप एक दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दे, सर्व करें। तो holi special recipe में ये मैंने शेयर करी आपसे फ्रूट कस्टर्ड की recipe, tasty tasty healthy healthy. और आपको रेसिपी अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलूँगी आपसे अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।